Hello everyone, tastykitchenking में आपका स्वागत है। तो ये ऐसा recipe है कि जो इसे बहुत कम लोग ही जानते होंगे। तो चलिए आइए वीडियो में इन तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पे मैं onion ली हूँ, onion को बारीक चॉप काट ली हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे सॉल्ट डाले हैं टेस्ट के अनुसार। Then यहाँ पे कलर के लिए यहाँ पे डाले हैं हम हल्दी, turmeric powder और कोरिएंडर बहुत सारा चॉप करके डाल दिए हैं। साथ में यहाँ पे हम ajwain डाले हैं, mangrayla डाले हैं। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पे पिकल, अचार वाला जो मसाला होता है वो डालना। अगर वो डालिएगा तो बहुत इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मैं बता रही हूँ लिट्टी चोखे का ये recipe है, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे sattu का बना रही हूँ। तो यहाँ पे sattu बन, यहाँ पे उसमें ginger डाले थे और सारा डाले थे यहाँ पे। Then उसके बाद अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं ना कि आटे का डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे ना हम ज़्यादा हार्ड बनाएंगे और ना ज़्यादा ही सॉफ्ट बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा हार्ड कर देंगे तो उसका रोटी अच्छा सा बन करके इसका staffing अच्छा सा नहीं होगा और रोटी अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे आप सॉफ्ट ही बनाएं। तो यहाँ पे हम डो बना करके तैयार करके उसे रख दिए हैं। उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं ना कि बैगन को हम अच्छे से पका लिए हैं, क्योंकि अगर लिट्टी बनाते हैं तो इसके साथ चोखा बनाया जाता है बैगन का, आप उसे भरता भी बोल सकते हैं। तो चोखा बनाने के लिए हम यहाँ पे बॉयल किया हुआ आलू लिए हैं, टमाटर लिए हैं और बैगन को हम चूल्हे पे ही पका लिए हैं जाली वाले से। Then उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं ना कि यहाँ पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिए हैं, उसमें green chilli को हम काट करके डाल दिए हैं और साथ में यहाँ पे हींग डाले हैं, बस ज़्यादा कुछ और नहीं डालना है। अब हम यहाँ पे क्या किए हैं कि टमाटर को भी हम अच्छे से पका लिए हैं, बॉयल किया हुआ आलू है, इन सारे को हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। आप चाहें तो पोटै जो potato वाला वो आता है मिक्सर, उससे आप कर ले, इसे अच्छे से दबा लें। उसके बाद हम अब यहाँ पे क्या किए हैं ना कि दो से तीन मिनट के लिए इसे भून लिए हैं। भूनने के बाद यहाँ पे हम aamchur powder डाले हैं, आप देख सकते हैं। टमाटर तो डाले ही हैं, बट aamchur powder डालने से थोड़ा सा इसका टेस्ट बढ़ जाता है, क्योंकि बैगन में aamchur powder बहुत ज़रूरी होता है। तो देख सकते हैं इस तरह से आप इस तरह से बनाइएगा चोखे ना तो बहुत इसका टेस्ट अच्छा बनेगा और अच्छा स्वादिष्ट लगेगा बनाने में। आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा इस तरह से फ्रेंड्स। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं ना कि अब हम staffing डाल करके रोटी sattu वाला बनाएंगे, sattu paratha का। तो यहाँ पे हम इस तरह से गोल सर्कल में इसे बेल लिए हैं। आप चाहेंगे तो आप डो जैसा बना करके उसे भर करके भी आप बना सकते हैं, बट मैं इस इसे दूसरे तरह से इस तरह से बना रही हूँ स्क्वायर शेप में। और ज़्यादा जब बेलें तो इसे पतला ना करें, इसे मोटा ही रखें, क्योंकि इसको बेलना है अभी हम लोग को। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम भर करके staffing इस तरह से हम किए हैं इसको। आप चाहेंगे तो सर्कल शेप में भी बना सकते हैं, बट मैं इस तरह से बना रही हूँ। तो बेल ली हूँ, बेलने के बाद आप देख सकते हैं। और हाँ, जब आप इसका staffing भरें तो अच्छे से इसे दबा करके करें। Then उसके बाद मैं दूसरे तरह से भी बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं दो तरह दो यहाँ पे लोई ले ली हूँ आटे का। इस तरह से पेड़े जैसा मैं बना ली हूँ। बनाने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, रोटी जैसा बेल लेंगे यहाँ पे छोटा छोटा।
बेलने के बाद अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि दोनों रोटियों को हम अच्छे से बेल लेंगे। बेलने के बाद अब इस पर हम sattu वाला जो स्टफिंग बना के रखे हैं उसको हम एक पर भरे, एक पे इसे अच्छे से लगाएँगे चारों तरफ से फैला करके। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम इस तरह से फैला दिए हैं और दूसरे रोटी को उसके ऊपर डाल दिए हैं। अच्छे से दबा करके चारों साइड से दबा करके हम हल्का से इसे प्रेस करके हम बेलन से बेल दिए हैं। आप चाहें तो इस तरह से भी बना सकते हैं, इसे में फटने का डर नहीं रहता है। Then उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए हैं कि तवे अच्छा से गर्म कर लिए हैं। गर्म करने के बाद उस पर डाल दिए हैं हम। तो इस तरह से हम रोटी को अच्छे से सेक लेंगे और सेकने के बाद अब हम इसको क्या करेंगे कि इसे अब घी से अच्छे से अच्छे से इसे लगा करके हम उलट पुलट करके रोटी को अच्छे से सेक लेंगे पराठे को। तो आप देख सकते हैं कितना फूला फूला ये पराठा बन करके तैयार हुआ है। तो ये बहुत खाने में अच्छा लगता है और ये ऐसा recipe है कि जो हर जगह ये फेमस है। सब जगह इसे नहीं बना पाते हैं लोग, बहुत कम ही लोग बनाते हैं फ्रेंड्स।